नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो अगर आप Punjab National Bank में ऑनलाइन खाता खोलना चाहते हो तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर open कर लेना है और गूगल प्ले स्टोर के सर्च बार में आपको टाइप करना है PNB one, ठीक है, सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में आपको PNB one app नज़र आएगा, जो PNB का ऑफिशियल ऐप है। इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। मैं पहले से इंस्टॉल किए हुए हूँ। मैं इसको कर लेता हूँ open. Open करने के बाद में थोड़ा सा हम वेट करेंगे। वेट करने के बाद में आप जो है आ, इस ऐप में आ जाओगे और यहाँ पर नीचे ऑप्शन दिया है, यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ open account, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में और यहाँ पर अपना ब्राउज़र सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस होगा और आपको थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह की पॉपअप विंडो शो होगी। इसमें लिखा हुआ है आपके पास में एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, आपका मोबाइल नंबर चालू होना चाहिए, आपके पास में मेल आईडी होनी चाहिए, आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके पास में होनी चाहिए। और आपको क्या करना है, ऊपर यहाँ पर क्रॉस का निशान दिया है तो आप इसको हटा दीजिए। आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, नहीं तो इसको आप यहाँ से हटा दीजिए। तो मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ। हटाने के बाद में यहाँ पर ऑप्शन नज़र आ रहा है ऊपर अप्लाई फॉर saving account, तो आपको क्या करना है, ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, जो भी आप अकाउंट यहाँ से खोलना चाहते हो। तो ऊपर है PNB उन्नति saving account, जिसको महिला पुरुष दोनों खोल सकते हैं। नीचे है PNB power saving account, इसको सिर्फ महिलाएं खोल सकती हैं। तो आपको ऊपर वाले यानी PNB उन्नति saving account पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, सेलेक्ट प्रोडक्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको फिर से प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर I agree के सामने छोटा सा बॉक्स बना हुआ है, इस पर आपको टिक कर देना है और यहाँ से कर देना है प्रोसीड। प्रोसीड करने के बाद में यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर और मेल आईडी देनी है और इसके बाद में छोटे से बॉक्स में आपको टिक करके प्रोसीड कर देना है। तो मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और मेल आईडी दे करके प्रोसीड कर देता हूँ। इसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या-क्या सेलेक्ट करना है, ऊपर वाले कॉलम में आपको यहाँ पर आप मैरिड हैं तो मैरिड, सिंगल हैं तो सिंगल, अनमैरिड, डिवोर्स जो भी हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ से कर लेता हूँ मैरिड। इसके बाद में मिडिल नेम अगर है तो आप दे दीजिए, नहीं तो कुछ नहीं देना है। स्पॉस नेम में आप महिलाएं तो पति का नाम दीजिए, पुरुष हैं तो आप पिता का नाम दे दीजिए। मदर्स नेम में माता का नाम देना है, फादर्स नेम में पिता का नाम देना ही है। रिलीजन में आप हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी हैं आप सेलेक्ट कर लीजिए। कैटेगरी में S T, O B C, जनरल जो भी कैटेगरी आपकी वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। सिटी ऑफ बर्थ में आपका किस शहर में जन्म हुआ है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में एजुकेशन जो भी है आपकी यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। कस्टमर स्टेटस में आपको क्या करना है, हैंडीकैप और अदर दो ऑप्शन है, तो अगर आपके अंदर कोई विकलांगता है तो यहाँ से आप हैंडीकैप सेलेक्ट करिए, अन्यथा आपको अदर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में ऑक्यूपेशन डिटेल में आपको अपना व्यवसाय सेलेक्ट करना है, तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। आप फार्मर हैं, हाउस वाइफ हैं, अदर हैं या फिर आप स्टूडेंट हैं, तो मैं यहाँ स्टूडेंट का अकाउंट ओपन कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ स्टूडेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद में आपको रेड मार्क वाले यानी जिन पर रेड स्टार है वही कॉलम भरने हैं, बाकी आपको छोड़ देने हैं। यहाँ पर एनुअल इनकम आपको सेलेक्ट करनी है, तो यहाँ पर एनुअल इनकम सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ मैं कर देता हूँ साठ हज़ार से एक लाख। और यहाँ पे नेटवर्थ सेलेक्ट करनी है, यहाँ पर मैं कर देता हूँ वही एक लाख से सॉरी साठ हज़ार से एक लाख। और यहाँ एन, एनुअल टर्नओवर में आप कुछ भी कर सकते हो जितना आप जो है ट्रांजैक्शन करते हो साल के अंदर, तो यहाँ पर एनुअल टर्नओवर में पचास हज़ार कर देता हूँ, यानी जितने आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो वो आप यहाँ पर अनुमानित आपको डालना है, तो मैं पचास हज़ार डाल दिया है। Expected annual credit in account यानी आप कितना पैसा एक साल के अंदर इस खाते में जमा कर सकते हो, आपको अनुमानित डालना है, तो मैं यहाँ पर बारह हज़ार डाल देता हूँ। आप डाल सकते हो जितना अमाउंट आप इसमें जमा कर सकते हो एक साल के अंदर, वो आपको डालना है, अनुमानित डालना है, कोई फिक्स नहीं है। नॉमिनी डिटेल में आपको यहाँ पर नॉमिनी भरना है और ये भरने के बाद में आपको यहाँ पर प्रोसीड कर देना है, तो मैं सारे कॉलम भर देता हूँ और प्रोसीड कर देता हूँ। तो मैंने ऊपर सारी डिटेल भर दी है, नॉमिनी डिटेल भर दी है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन है नॉमिनी प्रिंटिंग ऑन पासबुक। अगर आप नॉमिनी का पासबुक पर प्रिंट चाहते हो यानी नॉमिनी का नाम पासबुक पर आप चाहते हो तो यहाँ से इसको ऑन कर दीजिए। तो मैंने इसको ऑन कर दिया है और यहाँ पर छोटा सा बॉक्स दिया है, इस पर आपको टिक करके प्रोसीड कर देना है। तो मैं यहाँ पर प्रोसीड कर देता हूँ। इसके बाद में आपको ब्रांच लोकेशन सेलेक्ट करनी है, जिस ब्रांच से आप इस खाते को लिंक करना चाहते हो। तो यहाँ पर स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर कर देता हूँ मैं भरतपुर। तो सॉरी स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ राजस्थान। राजस्थान में आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर कर देता हूँ मैं भरतपुर। और फिर आपको ब्रांच सेलेक्ट करना है, तो ब्रांच यहाँ पर कर देता हूँ मैं खानवा। आप टाइप करके भी यहाँ पर नाम आ जाएगा, तो यहाँ पर टाइप कर करके आप नाम ले सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्टेट और जो है डिस्ट्रिक्ट ब्रांच यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए हैं। सेलेक्ट करने के बाद में आपको क्या-क्या फैसिलिटी चाहिए, एटीएम कार्ड चाहिए तो इसको ऑन कर दीजिए, इंटरनेट बैंकिंग चाहिए तो इसको ऑन कर दीजिए, मोबाइल बैंकिंग भी ऑन है। यहाँ पर आपको फैकल्टी टाइप में व्यू ओनली और व्यू एंड ट्रांजैक्शन, तो यहाँ पर व्यू एंड ट्रांजैक्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में एसएमएस अलर्ट चाहिए तो इसको भी ऑन कर दीजिए।
ई स्टेटमेंट चाहिए तो इसको भी ऑन कर सकते हो, चेकबुक चाहिए तो इसको ऑन कर दो, पासबुक चाहिए तो इसको भी ऑन कर दो। ये सारी चीज़ ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको फिर से प्रोसीड कर देना है। तो मैं यहाँ से प्रोसीड कर देता हूँ। प्रोसीड करने के बाद में अब यहाँ पर कुछ टर्म कंडीशन दिए हैं। यहाँ पे I agree के सामने छोटा सा बॉक्स है, इसमें आप टिक कर दीजिए। इसके सामने अब यहाँ पर KYC के लिए दो ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन है यहाँ पर अगर आप जो है O T P based K Y C करना चाहते हो तो फिर आपको एक साल के अंदर ब्रांच जाके फुल KYC करानी होगी। एक साल तक आपका खाता चालू रहेगा, इसके बाद में आपको ब्रांच जाना है और वहाँ पर आपको KYC करानी होगी, अन्यथा आपका खाता जो है एक साल के बाद में डीएक्टिवेट हो जाएगा। नीचे दिया है यहाँ पर वीडियो KYC का, तो वीडियो KYC पर क्लिक करके आप जो है ऑनलाइन वीडियो KYC कर सकते हो। और जैसे वीडियो कॉल पर बात करते हैं ऐसे ही बैंक का अधिकारी आपके सामने जो है वीडियो कॉल पर बात करेगा, आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके आपकी फुल KYC कर देगा, फिर आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पर OTP बेस पर KYC कर रहा हूँ, मैं एक साल के अंदर बैंक जा करके फुल KYC करा लूँगा। आप चाहो तो फुल KYC video के थ्रू कर सकते हो, तो मैं नहीं करना चाह रहा हूँ, तो मैं ऊपर वाले पर टिक कर देता हूँ। और टिक करने के बाद मैं यहाँ छोटे से बॉक्स को फिर से टिक कर देता हूँ और यहाँ से कर देता हूँ सबमिट। ठीक है, सबमिट करने के बाद में यहाँ पर कुछ डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएंगी, जो डिटेल आपने भरी थी। तो पहले तो आप सारी डिटेल चेक कर लीजिए, अगर कोई भी डिटेल गलत हो गई है तो यहाँ से एडिट करके आप उसको सही कर सकते हो। तो यहाँ से पूरी डिटेल आप एक बार चेक कर लीजिए, कोई गलती तो नहीं हुई है। और पूरा चेक करने के बाद में आपको नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर पूरा चेक कर लिया है मैंने, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ सबमिट। अगर आपसे कोई गलती हो गई है तो यहाँ पेंसिल का बटन दिया है, इस पर क्लिक करके वो गलती आप सुधार सकते हो। तो मैंने पूरा चेक कर लिया है, चेक करने के बाद में सबमिट कर देते हैं। सबमिट करने के बाद में यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग होगी तो आपको वेट कर लेना है, तो मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ। तो अब देखिए ऊपर यहाँ पर आ चुका है वेलकम टू PNB परिवार, your account has been successfully open, यानी हमारा अकाउंट यहाँ पर सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। यहाँ पर डिटेल्स में देखेंगे तो हमारा रेफरेंस नंबर आ गया है, कस्टमर आईडी आ गई है, अकाउंट नंबर भी हमें मिल चुका है, हमारा ब्रांच, ब्रांच कोड भी आ गया है, यहाँ पर सब कुछ हमें मिल चुका है। अब आपको क्या करना है, अगर आप चाहो तो यहाँ से प्रोसीड टू वीडियो KYC पर क्लिक करके आप यहीं से वीडियो KYC कर सकते हो। फिर आपको वीडियो KYC करने के बाद में ब्रांच जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, और अन्यथा आपको यहाँ पर क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है और यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक करके आपको ये पीडीएफ के रूप में फाइल को डाउनलोड कर लेना है। क्योंकि डाउनलोड की ज़रूरत क्यों पड़ेगी आपको, इसकी पीडीएफ फाइल को ले जा करके आपको ब्रांच जाना है और वहाँ पर अपने पैन कार्ड, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ले जानी है और आपको फुल KYC वहाँ ब्रांच में जाके करानी होगी एक साल के अंदर। एक साल तक आपका खाता वर्क करेगा। अगर आपने एक साल के अंदर फुल KYC नहीं कराई आपका खाता बंद हो जाएगा। और अगर वीडियो KYC करना चाहते हो तो यहीं से आप वीडियो KYC कर सकते हो। तो इस तरह आप ऑनलाइन PNB में खाता खोल सकते हो। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाएं। फिर मिलता हूं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।